ओके, तो भाई फाइनली आज का मंडे नाइट रॉ स्टार्ट हो चुका है और सीएम पंक आज का मंडे नाइट रॉ के ऊपर लास्ट टाइम आए थे ड्रू मैकेंटायर को लास्ट वार्निंग देने के लिए।
के लिए
एग्जैक्टली वार्निंग नहीं था, क्या बातचीत हुआ मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। उससे पहले भाई सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो सबसे पहले भाई आज का मंडे नाइट रॉ जैसे स्टार्ट होता है, शो के स्टार्टिंग में हमें डेविन प्रीस्ट और रिया रिप्ली देखने को मिलते हैं।
हैं
इनका मैच होने वाला आज के शो के ऊपर जजमेंट डे के अगेंस्ट पर भाई इनके साथ हमें ईट जे उसो देखने को नहीं मिलते।
हैं
साथ ही साथ हमें finn bálor देखने को मिलता है जो कि अपना पूरा जजमेंट डे को यहाँ पर कंट्रोल कर रहे होते हैं। अगर आपको याद होगा तो finn bálor ने इस बात को बोला था जजमेंट डे वो फ्रैक्शन है जहां कोई एक सिंगल लीडर नहीं।
हैं
पर भाई अब मुझे लग रहा है जजमेंट डे के new leader Finn Balor already बन चुके हैं, अब इनको निकालने का टाइम आ चुका है।
नहीं है, है
वैसे then इसको नेक्स्ट हमें शो के ऊपर हमें सीएम पंक भी देखने को मिलते हैं जो कि अपने कार से निकलते हैं बाहर। और ब्रॉन स्ट्रोमैन का मैच आज के शो के ऊपर ब्रॉन्सन रीड के साथ देखने को मिलने वाला, इसलिए ब्रॉन स्ट्रोमैन भी देखने को मिलते हैं।
बाहर हैं
साथ ही साथ भाई कायरी सेन और मेरी बाबू हमें बैक स्टेज ये भी देखने को मिलते हैं।
ते
वैसे वापस अगर हम लोग सीएम पंक के ऊपर आए तो भाई शो का स्टार्टिंग सीएम पंक करते हैं। सीएम पंक बड़ा लंबा चौड़ा यहाँ पर प्रोमो कट करते हैं।
ते
सीएम पंक बताते हैं कि ड्रू मैकेंटायर मैं बहुत सोचा मैं तुमसे दूर चला जाऊं, पर मैं तुमसे दूर नहीं जा पाया।
पाया
मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं था तुम्हारे साथ रिवलरी करने के लिए। मेरे फैमिली वाले ने मतलब बहुत मुझे मना किया, पर तुम हर बार मेरे फैमिली को ही अपने बीच में मतलब लेते हैं, मेरे स्टोरी लाइन के बीच में मेरे फैमिली को लेते हैं।
किया हैं
मैंने कभी तुम्हारे फैमिली को इस स्टोरी लाइन के अंदर लेकर नहीं आया, पर तूने हमेशा यही काम किया।
किया
मैं बहुत बार सोचा कि मैं तुम्हें माफ कर दूं, पर अब मतलब सर से पानी ऊपर जा चुका है। और इस चीज को खत्म करने का सिर्फ एक ही उपाय है, हेलिना सेल मैच, जिसके अंदर मैं तुम्हें पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय कर दूंगा। अगर तुम्हें ये लगता है कि मैं कितने हेलिना सेल मैच अभी मैं wrestle कर सकता हूँ तो वो है जीरो। मैं कोई भी हेलिना सेल मैच wrestle नहीं कर सकता, पर उसके बावजूद भी मैं सिर्फ तुम्हारे लिए, मैं तुम्हें सबक सिखाने के लिए हेलिना सेल मैच के अंदर मैं wrestle करूंगा।
हूँ
मेरे फैमिली वाले मुझे मना कर रहे हैं, मेरी वाइफ मुझे मना कर रही, पर मैं किसी का नहीं सुनूंगा, मैं तुम्हें तोड़ने वाला हूँ पूरी तरीके से। और हेलिना सेल मैच के बाद ड्रू मैकेंटायर तेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं होने वाला, तुम्हें भागना पड़ेगा यहाँ।
से
तो इस तरीके से भाई यहाँ पर सीएम पंक एक फाइनल मैसेज यहाँ पर ड्रू मैकेंटायर को दिए थे।
से
ये प्रोमो कुछ ज्यादा ही लंबा था, पर मैं आपको शॉर्टकट में बस ऐसे में आपको बताया। मैं आपको बता दूं भाई ड्रू मैकेंटायर आज के रॉ पर अभी भाई फिलहाल हमें देखने को नहीं मिले, बाद में हमें शो पर शायद से देखने को मिल सकता।
हूँ ते
बाकी इनका रिवलरी के बारे में बात करें तो भाई मुझे नहीं लगता हेलिना सेल मैच के बाद इनका रिवलरी आगे बढ़ने वाला है।
है
मतलब जो भी है भाई इनका रिवलरी स्टॉप हो जाएगा बैड ब्लड के अंदर ही। बैड ब्लड के बाद इनका रिवलरी फिलहाल के लिए बढ़ने नहीं वाला है।
है
बैड ब्लड के अंदर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा सीएम पंक के तरफ से कि मतलब भाई ड्रू मैकेंटायर का पोपट हो जाएगा और ड्रू मैकेंटायर सीएम पंक से दूर चले जाएंगे।
जाएगा
इसका एक और आइडिया भी निकलकर सामने आया, जो भी इस मैच के अंदर हारेगा उसको स्मैकडाउन के ऊपर ड्राफ्ट कर दिया जाना है।
है
तो शायद से भाई बैड ब्लड के बाद ड्रू मैकेंटायर को स्मैकडाउन के ऊपर ड्राफ्ट कर दिया जा सकता है।
है है
वैसे इसके बाद अगर हम लोग थोड़ा सा सेमस के बारे में बात करें तो भाई इसके बाद हमें सेमस का भी हमें प्रोमो देखने को मिलता है, बैक स्टेज से इंटरव्यू देखने को मिलता है, जहां बुच के बारे में बात करते बताते हैं बुच मेरा ही लड़का है और मतलब मैंने बहुत बचपन से उसको wrestling वगैरह सारा चीज सिखाया है, पर आज करेंट आओ मेरे से ही गद्दारी करना शुरू कर चुका है, इसलिए मतलब मुझे अब सबक सिखाना पड़ेगा।
है
और बुच और सेमस का मैच भाई आज के रॉ पर ऑलरेडी ये मैच चल रहा है अभी फिलहाल के लिए।
पड़ेगा
तो देखते हैं भाई इस मैच के अंदर कौन सा wrestler विन करता है और सेमस का स्टोरी लाइन किस तरीके से आगे बढ़ता है।
लिए है।
बाकी भाई आज का वीडियो के अंदर इतना ही था, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तो भाई सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।